तो आप आपको आपको लगता है कि आपकी जितनी शिकायते होती थी जग जीत चिंग साब से या जो भी आपने अपनी बात रखी उन्होंने आपको ये स्पेस भी दिया हमेशा कि आप अपनी बात रख सकें और आपकी बात को जहां भी उन्हें सही लगा उन्होंने माना भी बहुत आशान था, वह कह सकते हैं, हो सकता है, आप जितना गुनी वॉयृनि वाहदा उनको नहीं मिलता, दूसरा मिल जाता है, नेकि वॉयृनियों ने आपको हमेशा हाई आपकी कला की कदर की। है यहां वाइलन की बात ही नहीं रिए सर यहां बातो रहुए ईडिकेट्स की मेनर्स पैनरस से अलनी अपना डिख even मेरी लाइफ में कुछ भी निए है कोई भी आ जायाאל ड़ा बोलो तो मैं कभी मर जांगया नहीं बोलूंगा तो वो था एक रिष्टा और एक सर एक अजीब सा एक रिष्टा था हम दोनों का अजीब सा रिष्टा था बहुत जगड़ा हुआ कुछ-कुछ टोर्स ऐसे हुए हैं जिसमें महिनों महिनों पर हमने बात नहीं की एक दूसरे सब कुछ काफी कुछ हुआ है मतलब क्या पता हूं सब्सक्राइब करके 2011 तक कभी पैसी की बात नहीं हुए कभी नहीं हो और अगर कसीनों का हिसाब करूं मैं तो करोडों मैं करोडों में इतना हाराओं मैं और वो खेलने देते खुद मिरसा खुद भी खेलते थे उनके बायोग्रफी में भी है मैंने मैंने बोला है तो वो रिष्टा था नहीं सार हमारा एक म्यूजिशन एक सिंगर का रिष्टा नहीं था एक दोस मेंटर बाप भाई सुख दुखका साथी और चित्राण टी भी डिष्टा दोस में कोई दो राहे नहीं मुझे याद है मेरा स्लिप ड़्स हो आ था तो रात्राइब भर जक्ती ती ओ में लिए तो जो अच्छी चीजे वो हमेशा याद रखनी चीज़िए और गी तुमे अब अटे है अभी जग जब अब यहाव जब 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 है अभी को अब नहीं डाटना वातना शुरू किया या अभी भी आप लोग का हासी बदा के चलता रहता है मतलब प्रोग्राम के अब आपको मैं वो जो डे वन पहले उन्होंने मुझे कहा था कि अपने लिए बजाना अपने लिए गाना अपने लिए म्यूजिक करना यह मुझे सची बता रहा हूं यह कुछ सारों से मुझे यह चीज रेलाइज होई कि इसका मतलब क्या है वो कहते थ आते हैं ना, 78%, 80% जो टिकेट लिके आते हैं उनको कोई म्यूजिक से मतलब नहीं था, वो सिर्फ और सिर्फ अपनी बढ़ाई दिखाने के लिए कि ओ या, या, लास्ट नाइट वी वेंट तुछ या, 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 या लास्ट नाइट वेंट तुछ नाइट, या, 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 य आधा है उनको तो मूजिक से कोई मतलब ही नहीं होता है, नॉमल ओडिन्स गोलें, कला कर नहीं, नॉमल ओडिन्स गोलें, तो यह मतलब काफी सारी चीजें यह पोशिच करता हूं कि अपने इस डीवन में वैसी ही चलती रहे और वही, उसको मैं चेंज तो नहीं कर वो नशा ऐसा उत्रा मेरा की पूछो मत तो जानते थे कि इस रस्ते पे इसको चलने दो इसको मजा लें दो थोड़ा पता चलेगा तो फिर वापस आएगा तो उन्होंने उनके सर्कल में तो खेर कौन नहीं है मैं नाम नहीं लोगा कुछ-कुछ बड़े लोगों को ने बोला कि बड़ अच्छा काम करता है इसे करा आओ पहुचा मैं मुजिक सिटिंग होई तो जो इरिक्रसाब थे एक बार और गाहो क्या बात है क्या बूटिफुल कंपोजिशन है वेरी नाइस वेरी नाइस रिटन एंड वेरी वेल कंपोज रिए सब कुछ हो गया एक बार गादि तीन बार गादिया, चार बार गादिया, वी दला दर दोने लेगा अचा मेरा वो निया कि सिटिंग मतलब आप 40 मुजिशन ले जाओ, वो मेरा ताम जाम निया सिटिंग मतलब आपको कंपोजिशन सुनने ये वर्ट सुनने वो हारनुम पर सुनना आप वो उसके लिए ताम जामनी चाहिए, मैं इस तरीके से करता हूँ तो खर अब तो वो भी बन कर दिया, आप तो यह है यह लेकर जाओ अनिवेज, तो अब कोई चाह लेकर आया, तो उसको बिठा दिया आप जाते हो, तो मैंने आप समझते नहीं, जनता जनारदन होती है, जब आप गाते हो, तो मैंने की रेक्शन्स देखता हूँ कि इनका रेक्शन क्या है, मैंने आपको पता है, यह आदमी कितना परेशान शेकल से लग रहा है, जो फाइल लिके आया है, इसकी फैमली में क्या प्रॉब्लम्स चल रही है, क्या चल रही है, यह मेरा गाना क्यों सुनेगा यह, यह इस कंपोजिशन को क्यों सुनेगा हो, ये डिसिजन आपका है, आपको कैसा लगा, बोला, मुझे बहुत अच्छा लगा, लेकिन मेरे को पब्लिक का रियक्शन देखना है, कि उनको कैसा लग रहा है, तो मैंने रेक काम करें, आप शिवाजी पारक में मेरे एक प्रोग्राम रख लीजिए, 75,000 लोगों को बुला न आप दस लोगों को पुछे कि वो पुछ पीज़ा चाय लेकिया है, उसको क्या मुजिक से मतलब है, नहीं, यही लोग तो खुश होने चीए, तो मैंने इनके लिए फिर ऐसा मुजिक बनाओ आप, लाल टमाटर टाइप का मुजिक बनाओ, पिर ऐसे मत सोचो ना, कि सूफी होना चीए, यह होना चीए, वो मैं सोचो ना, उनको मतलब ही नहीं है, उस चीज से, खेर, मैं बात करते करते हैं, मेरा हर्मनीम पैक करने लेगा, तो यह क्या कर रहे है, मैंने बस हो गई सिटी में, बस, कर ली फिल्म, आइंदा से मैंने बोला, मैं कभी नहीं होगा आपके जानते हैं, बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, उनको पता है कि क्या होआ होगा, तभी वो मेरे को बोले थे, जाके जाके देखो क्या होता है, तो मेरे को फोन आया, हाँ भई, मैंने, हाँ अंकल, हो गई सिटिंग, निकल गई सारी हेकडी, मैंने निकल गई सारी हेकडी, ह इस रस्ते चल रहे हो ना उस रस्ते ही चलना भटकना मत कि दुनिया कदमों में आती तुम्हारे अगर तुम स्ट्रॉंग होते हो और अपने काम पे तुमको अकीदा है विश्वास है और इसलिए मत काम करना कि इस काम से मुझे यह मिलेगा यह काम करूँगा तो मुझे यह मिलेगा यह उस वो कभी दिमाग में खयाल भी नहीं आना चाहिए डू यह वर्क प्रॉपर्ली जो तुम्हारी अवकात है जितना तुम्हारे अंदर भरा पड़ा है चीज वो निकाल दो अपने अंदर से तमय को मत देखना कभी घड जाजी की तरव से भी मम्मी की तरव से भी जग जी तंकल की तरव से भी कि मैं कितनी बार मैं मेरे जो साउंड इंजिनेर है सेतू रमन जी एक टाइम था कि हम सुबे 11-12 बजे काम शुरू करते थे और नेक्स डे मॉनिंग 6-7 बज जाते थे पता नहीं चलता था कि सुबे क कितनी बार मैं स्टूडिय में सोया हूं मैंनों स्टूडिय में सोया हूं घर जाता ही नहीं था यह पागलपनती जरूरी है पागलपनती नहीं पैशन मतलब आपको बे इंतहां इश्क होना चाहिए अपने काम से अगर आपके बारे में कोई जाके गूगल पर पढ़ेगा या आपके कुछ इंट्रियूज यहां वहां से ढूड़ना शुरू करेगा तो कई जगों पे आपके नाम के पहले यह लिखा होगा कि भारत के सबसे अच्छे बाइलिंग बजाने वाले कलाका है अब मेरा सवाल भोड़ा दूसरा है. सवाल मेरा यह है कि जब इस तरह की बातें लोग कहते हैं आपके साथ लेकिन आपके मतलब कलाकारों के लिए ज् Cant CardFrank Ihnen पॉरसकार माने जाते हैं या जो या आपकी नाराजगी रही या जू आप ने ये आप जिसको कहते है कि निइज दीखा बदा डाइसी सवाल है ये, बद मैं बता हूँगा आपको, 100% बता हूँगा, जी, इस में क्या है, जी, मैं इससे थोड़ा सब रिवर्स जाता हूँ, रिवर्स, मैंने, 2015 में मैंने decide किया था और जो मैं decide करता हूँ कि मैं कभी हिंदुस्तान में कोई भी filmy award nights होती है या कभी भूले भटके कोई award अगर मुझे मिलेगा तो मैं कभी नहीं जाओंगा वो कोई भी award हो कोई भी type का filmy award कोई भी हो I had a very bad experience एक बहुत नामचीन अवाड फंक्शन होता है मैं और मेरी वाइफ को पहले फोन आता है कि आपका मेरे को बोला कि आपका जो album है वो non film category में वो है और उसको मैंने बोला मैं आऊंगा अगर मुझे मिल रहा है तो आऊंगा ने तो नहीं आऊंगा पुला नहीं मिल रहा है और आपको हम अपना दो या चार आपको कितने वियाइप गोल्ड कार्ड क्या होता है पुला गोल्ड मत्तब आगे वाला आगे अली सीट तो मैंना आगे पीछे इस क्या फरक पड़ता है बैठ ना और क्या आवाट लेकर जाना है घतम बग तो उन् आने के बाद मुझे बहुत सदमा लगा हमारे हिंदुस्तान की ऐसी ऐसी विभूतियां जो बार भी तेर भी रो में बैठे वेते हैं और जो अभी निकले हैं सब अच्छे हैं सब अच्छे हैं ऐसा मैं किसी का वह नहीं कर दा उनका कुई कसूर नहीं वह लोकसा फ्रेंट रो में बैठेवें तो मैं उड़के उनके साथ बैठा पीछे बैठा है पहले तो वहीं पर मिलेको ज्टका लगा फिर सब वहां पर यहो रहा था कि कॉन अभी तो जो आया है बड़ा परस्नलिटी जो अब इस अब बीटी तो हर चीज हर फिल्ड में है आप समझ सकते हैं तो वहां हातो हाथ चेंज और था मामला किसे फ्री में परफॉर्म किया इसको मिलना चाहिए इस के टेकरी में इसको अब आवड दे तो यह आया है तो अब वह मेरा काफी वह मतलब विका है जो आप उनलाइन चेक कर सकते हैं 23 गंटे में वह आल्बम कुछ नंबर बन पर था रिलीज होने के तो वह मेरे को नहीं मिला मुझे उस चीज का दुख नहीं है कि मुझे नहीं मिला लेकिन मुझे एक चीज की बड़ी संतुष्टी होई और मैंने एक सीखा उस चीज उस दिन सीखा मैंने कि हिंदुस्तान में अधास करके जो फिल्मी कारिकरम होते हैं जो फिल्मी आवार्ड्स होते हैं उसमें मैं उसके बाद मुझे कुछ-कुछ आये फोन आये कि आपका झाये काना उसमें मैं आपको जिसको देना है देनी जी नहीं आँगा और मैं कभी में लाइफ में में अबॉर्के पीछे नहीं बहागता ता मेरा बता हूं क्या है आप हो मेरा आवार्ड जो आप मेरे से इतने घंडे से बात कर रहे हो आप म्यूजिक को समझते हो मेरा आवार्ड है कि पंडित रवी शंकर जी आकर के अभीनो जी के साथ आकर कि मुझे बुला करके मेरा माथा चुमा वो मेरा आवार्ड है मेरा एवाड है कि लिटा जी लिटाजी ने उनकी KMPनी से अपना मेरा अलबम lui लॉंच किया क्लेसिकर को का बाईल है वाइलिलियिस के एवासी कstyle को मेरा वह सब कुछ है यह मेरा ऑवाड है कि तो बात रही पदम श्री की या इस की तो आपको वी पता है मुझे भी पता है कि जो भी decision maker जो जूरी में हैं या मैं किसी की निंदा नहीं करना चाहता या तो उनको music पता नहीं है शायद या उनको music की समझ नहीं है या उनको ये नहीं पता कि कौन किस level कर काम कर रहा है तो ये सारा lobby है सर्गे एक बड़ी lobby है तो ये आपके अगर ministry में या कहीं अच्छी पैचान है तो आपको परंचरी मिल जाएगा या पद्म भूशन भी मिल जाएगा या भारत रत्न भी मिल जाएगा you never know ऐसे ऐसे लोग हैं हिंदुस्तान में जो जिनको सीधा straight away जिनको भारत रत्न मिलना चाहिए सीधा इसे इसे विद्वान लोगे हैं लाइक इलिया राजा सर्व मैं एक एक्जम्पल दे रहा हूँ और कोई discipline नहीं रहा सर्व और ना इस अवार्ड की वैलियू रही है आज बहुत सारे कलाकार हैं शंकर जी को बहुत लेट मिला सुरेश्वाड एकरजी को बहुत लेट मिला उनसे पहले जिनको मिला आपको भी पता है मुझे भी पता है जो मुझे पता नहीं डेजर्व करते के नहीं करते लेकिन उनको बाद में मिलता तो अच्छा रहता आज की तारीक में आज की तारीक में क्लासिकल गाने वाली हां फीमेल आर्टिस्स क्लासिकल जिसको बोरना चाहिए कि एक अलग लेवल पर ले गई है खौशी की चक्रवर्ती मेरे इसाब से उनको तो बहुत पहले मिल जाना चाहिए कुमार भोज जी है है सपन चौदी जी है और कफ बहुत सारे आर्टिस्स नाम गिनाने जाओं तो मतलब वो यहां इस कंट्री में क्या है मरने के बाद ही आपको पूजा जाता है या खरीद लो और या खरीद लो या मर जाओ उसके बाद आपका स्टैच्व बन जाएगा यह हो जाएगा बस और कुछ नहीं तो यह चीज में कोई दिल्चस्पी मेरे को डे वन से नहीं रही और जब इस चीज की गंदगी पता चली कि यह तो बड़ा ही दलदल है तो यहां से ध्यान ही अड़ी है बिलकुल ध्यान कभी था भी नहीं पहले भी और अब तो बिलकुल भ फून लगा तो एक दो साल में जैक लग जाएगा आपका तो वह नहीं चीजिए सर्थ वह वैसा नहीं चीजिए का वह बिलकुल नहीं चीजिए मुनवर राना साब का शेर है जी जी मैं बिलकुल समझ रहा हूँ और मैं आपके इस फैसले का सम्मान भी करता हूँ क्योंकि जो भी हम लोगों ने इतनी लंबी बातचीत की उसमें यह तो समझ में आई गया कि आप अपने अपने उसूलों पर आप बिलकुल खरे रहने वाली बात है तो एक बड़ी दिल्चस सी बात है और उससे मैं आता हूँ अभी मुनवर राना साब पर एक शेर याद आ करें हो जो लोग हम लोग को देख रहे हैं उनको लगा वाइलिन का है तो यह क्या इश्क को अपनी यादों से कहो एक दिन की छुट्टी दे मुझे इश्क के हिस्से में भी इतवार होना चाहिए जैसा मामला है कुछ सर अनफॉचनेटली क्या हो गया अनफॉचनेटली क्या हो गया कि मेरे दोनों तिनों वाइलिन जो हैं वह स्टूडियो में लेकिन मैं आप सबसे जितने दर्शक गंड हैं उनको मैं हाज जोड़ करता हूं कि यह सिलसला यहां खतम नहीं हुआ एक एपिसोड पूरा प्लान करेंगी जिसमें मेरा वाइलन भी साथ में होगा और वो मैं मेरे भाईया के साथ फिर से करूंगा तो वो मैं आपको प्रॉमिस करता हूं मैं सर और रहा सर की एक दिन ऐसा नहीं हो था कि इंस्ट्रुमेंट ना खुले और रियाज ना हो वो तो पॉसिबल ही नहीं है इस जन है तो बस कोशिश करता हूं कि अपना काम लाइफ में जितना बड़े बुद्रुकों से सीखा है अपने पिता जी से अपनी माता जी से सभी से सीखता हूं मैं तो एक और चीज मैं आपको सर्फ बताना चाहूंगा यह जो फिल्मी भूत ना यह फिल्मी भूत ऐसा उत्रा मे में में कभी जिन्दिगी में फिल्म का म्यूसिक नहीं करूआ एंड़े मुझे मुझे मिव्सिक करना है तो मैं फिल्म का क्यों करोई आप IN script अब ये हिंदोस्तान में लोग बात कर रहे हैं लेकिन यह पहले से रिवाया शुरू हो गई यह चीज मुझे जग जी तंकल बत तो वो मुझे बोलते थे कि जहां उमीद होती जहां आप फोन करते हो यहां जिसको मिलनु तो यह काम हो जए आपको जिन्द séиниhol काम अपको अलग से लिगा और काम मिलें ना हूँ यह सोच ना बंद करो तुम कोई में भी बैठोगे ना और तुम्हारा काम पक्का होगा यह मोबाइल तो अभी आ है तो सोचल मीडिया यह वो सब कुछ कुछ सालों से ऐसे से कलाकार हुए है जिनको लोग घर से पकड़ के लेके गए कि नहीं आप ही चलिए पता है आपका काम स्टॉंग होना चीए आपका काम स्टॉंग होना चीए कोई perfect life में कोई नहीं कोई perfect नहीं सब में कमिया है सबमें खूबिया है वह ऐसी खूबिया कि उसी में लेकिन जो आदमी insecure अपने आपको insecure किशी के साथ संगयत करके कर लो या किसी और के साथ बजा की कर लो या जैसे भी वैसे ही destiny है यह मैं believe करता हूं लेकिन आप अपने जो कर्म है कर्म कार्म कि उसको बोलते हैं अपना उटके अपने मेनत करना अपने रियास करना हान अगर कुछ काम आ रहा है तो समझो नहीं सम करते हैं वो मानने के लिए कोई तयार नहीं है इंडिस्ट्री में वो तीन शर्त यह हैं मैं बड़ा उपनली बोल रहा हूं आपको कि जो जो भी मैं कंपोस करूंगा आप सिटिंग कर लो में साथ मुझे स्कृप भेज दो सिनॉप्सिस दे दो सिनॉप्सिस देने के बाद जो अब यहां पर क्या चलन हो गया है कि आप option दीजिए option option बनाइए टीस गाने बनाई आट गाने बनाइए बारह गाने बनाए बही क्यूंबनाए बढ़े जब पहला ही अच्छा है तो क्यूंबनाए नहीं option बनाए न अच्छा option बनाते है चलिए आप मुझे valid point बताईए सी यह ऑर कारण से घेरे वेऊं को किसी और की सुननी पढ़ती है तो कोई ना कोई कोई multipartर किसी की अपर किसी के उपर कुछ ना कुछ है मैं यहहलन डिश्व काम करना चाहता हो और मैं कर रहा हूं मैंडिंडिक रहा है तो मेरी तीन शर्थे जो है कि मैं option नहीं दूंगा एक compose एक गाना बनाया मैंने वो ही जाएगा उसका arrangement आप discuss कर लो क्योंकि cinema है तो उसके उनकी अनुसार आपको चलना पड़ता है वो वो कर लो आप discuss उसके बाद आप सीधा studio आई है master लेके जाएगे अगर मेरा टेंपो 89 ने तो 89 रहेगा और 90 नहीं होगा और लेटिस कौन लिखेगा वो मेरा कॉल होगा अगर आप मुझे सजेस्ट करते हैं कि यार यह अच्छा है एक पर ट्राई कर तू डेफिनिटली करूंगा मैं अगर मेरी knowledge में है कि हाँ यह बंदा सही बोल रहा है अच्छे suggestions are always welcome अभी यार इस singer से ट्राई करते हैं उस singer से ट्राई करते हैं उस singer से ट्राई करते हैं अलुबाजी सब्जी क्या ट्राई करते हैं हर सिंगर का अपना एक मयार होता है अपना एक तरीका होता है अपना एक पहला होता है अपना एक स्केल होता है अपना एक टेंपो होता है एक पेस होता है हर सि आपने ट्राइक बना दिया है आप किसी भी सिंगर को बुला के Ugh करा रहे हो और आ अच्छा नहीं जाए आप ने उसको पूछा कि तुमको गाना है तो उसके स्केल डिसाइड करो ना पहले उसका टेमपोडि सिंपोडियो से टेमपोडिकिक रो चलेगा नहीं चलेगा ना? नहीं चलेगा तो अभी क्या हो रहा है ना कि वो चला गया ताइंग मेरे कितने लोग बोलते हैं कि यार पुराने गाने आज भी मतलब पंचंधा के हैसरी बन मन के, इसलील शादरी साब के खयाम साथ के, ये सारे मेरे फेवरिट है नहीं आएगा हां सिंगर अलेट हैं सब को पर्चा कोई नहीं देख रहा अभी तो गाना रिलीज होता है तो पता चाहिए गाना डुएट था क्या तुमने भी गाये था क्या अच्छा यह गाना मैंने बजाये था क्या आप जीते नहीं नो गाने के साथ आपको आया आपको 16 पर बजाना है यह यह गाना है गादो क्यू ट्रैक बजाया है की बूर्ड पर आपको उस गाने का कोई आप गुसा ही नहीं आपके अंदर दिल भी नहीं परच्छा देखके आप गारे वह मेकैनिकल हो नहीं है सर बाकी बेडागर कर रहा है मेलोडाइन ने और इंटारिस न अंकर ने देखा कि यह दाल निकलने वाली फिल्म डॉस्ट्री में अपना पुआ खुद को दो अपना पानी खुद प्यों उन्होंने अपना रिकॉर्ड बनाना शुरू किया अपने लाइव कांसर शुरू कि एक जगा बना ली हां हिंदुस्तान में चग जीत अंकल पंकर लेकिन मैं घजल की बात कर रहा हूं जो जग जीत अंकल पंकर पंकर जास जी नहीं जो अपना एक जो स्टेडस और जो चीज को मेंटें किया मुझे पंकर जी से कितनी बार मेरी बात होती है आज कितनी बड़ी बात है कि उनके गाएवे घजल या गीत वो मैक्सिमम जो फिल देकर फिल्म बनाना चाहते हैं मुझे कल सब्जेक्ट लेकिन वो कभी नहीं उस चीज से हिले नहीं वहीजा मैं काने तक ख्रीकों उझे इसमें मैं खुश्च ब्रूब तो फोकॉस अभी क्या होता है कि जो अभी कि मैं किला कर देखता हूं अच्छा का अच्छा का करन टाइम यह चल रहा है तो यह करेंगे तो हिट हो जाएंगे अभी क्या चक्कर हो रहा है कि हिट कैसे हो उनको यह नहीं देखना है कि मेरी जो मेरे अंदर जो बैस क्वालिटी है वो मेरी वाइस घजल के लिए है या फ्लिबैक के लिए है या वो अपना हर दिन मूल चें स Davidson की जाते हो तो अपनी पहचान तो बनाऊ अपनी पहचान बनाने के चक्र में यह लोग कोई गीत का रहें फिल्मों में तो दो-थीन साल पहले एक दिन ऐसे बात रहे तो कहने लगे कि भाईया आजकल हर दूसरा आदमी फोन करके कहता है कि मौला लिख दो तो बोले मैंने हाथ जोड़ लिया कि मौला नहीं लिख सकता हूं बाकी चाहिए जो लिख वाले हो कि वो ट्रें का बदमाशियों का और संगीत साधना का सुना बड़ा आनंद आया लेकिन आप हार्मोनियम लेके बैठे हुए तो वाईलिन ना सही लेकिन कुछ तो और चुकी आपने गायकी सीखी भी है तो वो चंद चीजे जो आप सुनाना चाहते हों जो आपके दिल के बेहत खरीब हो वो भी सुनेंगे हम और उसके बाद फिर जैसा आपने वाईदा किया है वो वाईदा एक दम याद रिखिएगा जब वाईलिंग के साथ देपर बैठना है जरूर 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 तो कुछ आप अभी सुनाएं और उसके बाद आपको आपको हार्मनेम लाउट तो नहीं हार्मनेम उनेगे हार्मनेम कि में जमीन के रिष्टों से कट गया को बान यार्मनेम गकर ठीकियों से कट गार्मनेश मेरे कलम पे जमाने के बहुत दिर बात की ना तो भी गला थोड़ा ठक्या है मेरे कलम पे जमाने के गर्ग ऐसी मेरे कलम पे जमाने के बहुत दिर गर्ग ऐसी के मेरे कलम पे जमाने के बहाँ आ पे कलम मेरे को छी नमके बहुत का बहुत है ऑंसा कि में जमीन के श्तुम से खट देया यारो मिहावान युली को सेजा यारो इसी में इसी में एक बड़ी प्यारी चीज है जो मेरे दिल की बेहत करीब है एक सेकेना गिमी वन मोमेंट शुर् इसी से मूह रहत हो देखे आया फिर उसी राह गुज़े पर शायदे इसी राह गुज़े पर शायदे इसायदे इसी राह गुज़े पर शायदे हम कभी में सकी मगर शाय दिया फिर भी फिर उसे उना दुझे तर चाहिए जो भी बिचले जो भी बिचले वो कब मिले फराद जो भी बिचले वो कब मिले फराद जो भी फिर भी तर चाहिए जब बताते हैं कि लिखी कंपोज करने के लिहाज से बहुर्ट तब तक गणते हैं गजल है मतलब आपने जो वर्जिन गाया सब्गोता यह गुलाम अली साहब आला नहीं है लेकिन यह शायद पर जब जगजीत जी आले इसलिए मैंने का यह यह जगजीत सिंग की जी की उन गजलों में से है जो शायद उतनी जादा लोगों ने नहीं सुनी अगर उस तरह से मं करना शायद आप बेटर समझते होंगे में इसी मूड में इसी मिजाज इसी रंग में इसी राग में जे बिच्छेडे के खान साब की खुलामनी साब की मैं अपने आपको बड़ा ही बाक्षाली मानता हूं सच मेरी उनसे बात होती रहती कभी-कभी मुझे फोन करते रहते ह और देखिए इस इन लोग के काम में क्यों असर है मैं ये अच्छा वाई जिक्र निकला हमारी जब बात होती है फोन पर वो पहले हाल चल पूछा चार अट सेकंड उसका देख मैने नया कंपूस कैसुन कैसा लगता है सर ये पैशन जो है ना ये अंदर ये आग ये देखने के भी मुझे तुझे से बिचर के भी मुझे तुझे से ये पतु कुमा ये देखने के भी या तभी को तुझे बहुत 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 मज़ा है और जैसा मैं बार बार रिपीट इसले कर रहा हूं क्योंकि आपने शुरू में बात बता दी थी कि लॉक्डाउन का आपके उपर बड़ा नहीं है अब अभी वेसे ही वेसे हैं तो इसमें मैं फिर से आप से बार बार याद दिलाने की कोशिश करना हूं कि बहुत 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 आपका धरनेवाद और आपके अंदर वो जो जो जिसको शायद आप कहते हैं कि वो आपका इसके जो सन्कार है वो ना सिर्फ कायम रहे बलकि वो बचे रहे और उन्हीं उसी खुबसूर्ती के साथ बचे रहे जिस सूब्सूर्ती के साथ हमें बड़े बुज़र्ग हमारे देकर गए थे या हमें सवंप कर गए थे बहुत-बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लि यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताएं इस वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राये रखें इसके लावा रागगिरी को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आ अब वक्त हो तो तुरन देखें नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं हम आपको बता दें कि रागगिरी भारतिय शास्त्रिय संगीत के बारे में जागरुकता फैलाने का एक मंच है जो एक रेजिस्टर्ड रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए ख